यदि भाजपा आपको उम्मीदवार बनाती है तो क्या आप kalpana soren का मुकाबला करने को तैयार हैं?
जी।
उस kalpana soren को जिसकी जीत के लिए अपना खून पसीना बहा रहे थे। आपने विकास का जो कारवां गांडेय में बढ़ाया था, kalpana soren उस विकास के कारवां को आगे ले जा रही हैं या ब्रेक लगा दी या रफ्तार को काफी तेज कर दी?
जी। अभी मात्र तो तीन महीना हुआ है और चूंकि kalpana soren मुख्यमंत्री की भी पत्नी है और वो तो लोगों के सामने अपने बयान बयानों में तो बहुत कुछ कह रही हैं, परंतु अभी धरातल पर कुछ दिखाई नहीं पड़ता है।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। नहीं पड़ रहा।
मेरे मेहनत के कारण, संघर्ष के कारण पूरे विधानसभा क्षेत्र को हमने एक नया दिशा दिया, नया विकास के रास्ते पर लेके गए, लोगों में खुशियाँ आई है, आई थी। और आज जो भी परिस्थितियाँ बनी, उन्नीस में हम चुनाव नहीं जीत पाए।
पचास हजार से जीत हुई थी, साठ हजार से हार हो गई।
<laughs> जी जी, मैंने अपना वोट बढ़ाया।
<laughs> ये, ये राजनीति का करिश्मा भी गजब होता है।
<laughs> जी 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 जी। तो गांडेय की ही जनता ने मुझे आ, आ, कहा, सभी लोगों ने कहा कि भैया आप घर वापस आइए, हम लोग सब चाहते हैं आपके जैसा विधायक चाहते हैं, आपने जो सेवा दिया है, जो आपने एक ईमानदार नेतृत्व यहाँ पैदा किया है, हर के सुख दुख के साथी आप रहे हैं, चौबीसों घंटा आप जनता के बीच रहने वाले व्यक्ति रहे, कभी आप रांची में नहीं रहे, तो हम लोग ऐसा ही व्यक्ति चाहिए भैया, आप आइए भैया। हम लोग तमाम कार्यकर्ता, जनता, हम लोग भी पार्टी से आग्रह करेंगे कि जयप्रकाश जी को प्रत्याशी बनाया जाए। क्योंकि हम लोग जो, हम लोगों ने जो पाँच वर्ष जो मौका मिला था 2014 से 2019 तक, एक ईमानदार नेतृत्व गांडेय की जनता को हमने दिया, साफ सुथरा काम किया, भ्रष्टाचार मुक्त व्यवस्था, प्रशासन जनता को ठके नहीं, कमीशन और घूसखोरी समाप्त हो, इसके लिए हमने बहुत बेहतर प्रयास किया। और हमने तमाम पदाधिकारियों के सामने खुल्लम खुल्ला चैलेंज भी किया था कि जितने भी लोग आते हैं आप काम करिए, आप किसी से मांगते हैं, किसी को गुमराह करते हैं, घुमाते हैं बार बार, तो हम लोग इस पर कार्रवाई करेंगे और हम लोग आप किसी को माने वैसे ही जाने नहीं देंगे।
नमस्कार, जोहार, मैं हूं देवेंद्र कुमार। आप देखना शुरू कर चुके हैं Samridh Jharkhand. सियासतनामा के इस नए अंक में आज हमारे साथ हैं गांडेय से पूर्व विधायक और कोडरमा से लोकसभा चुनाव में पर, के अखाड़े में उतर चुके jp verma ji, professor jp verma. Jp verma Koderma, Gandey और उस पूरे उत्तरी छोटा नागपुर के इलाके में एक बड़ा चेहरा है। यदि इनके अतीत की बात करें, सियासी जीवन की बात करें तो इनके पीछे एक सियासी विरासत भी रही है। रीतलाल वर्मा जो कोडरमा के पांच बार के सांसद रहे हैं, उनके भतीजे भी हैं। तो कहा जा सकता है कि सियासत इनके खून में, रग में बहती है। तो आज हम चलते हैं jp verma जी के पास और jp verma जी से ही समझते हैं कि झारखंड की सियासत में इन दिनों क्या चल रही है और फिलहाल jp verma जिस तरह सियासत की जो पगडंडियां हैं उससे कुछ इधर उधर घसकते घिसकते दिख रहे हैं। हालिया दिनों में आपने देखा होगा कि इन्होंने भाजपा छोड़ jmm की सवारी की और jmm से एक बार फिर से घर वापसी हुई। तो इसकी पूरी कहानी क्या है, इसके पीछे की अंदर की कहानी क्या है, हम jp verma की जुबानी ही इसे समझने की कोशिश करेंगे। जेपी सर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
आपका भी बहुत शुक्रिया और आपके तमाम श्रोताओं का मेरा नमस्कार और जोहार।
जेपी सर, आपसे मेरी एक बात समझनी है जो सियासी गलियारों में काफ़ी दिनों से उछलता रहता है, इसकी हकीकत क्या है और फसाना कितना है, ये तो आप ही बता सकते हैं बेहतर।
जी। जी जी।
एक कहानी चलती है सियासी गलियारों में कि जब भाजपा से आपने 2009 में शायद में चुनाव जीता था, 2014 में, 2014 में बाद में सरफराज अहमद के हाथों 2019 में आपको सियासी शिकस्त मिली थी।
चौदह चौदह में। जी।
दावा किया जाता है कि इस दरमियान hemant soren के साथ एक आपकी बातचीत हुई भी थी और उस बातचीत में आपको ये ऑफर मिला था कि कोडरमा की सीट से आपको उम्मीदवार बनाया जाएगा और इसी आश्वासन के बाद आपने jmm की सवारी की, की थी, jmm का साथ भी दिया था और साथ इस कदर दिया था कि 2024 के लोकसभा चुनाव में जब आपने निर्दलीय अखाड़े में कूदने का ऐलान किया, जब आपको टिकट नहीं मिली, उसके ठीक दो दिन पहले तक kalpana soren के लिए जबरदस्त बैटिंग करते रहे हैं। मुझे याद है कि जब इस दरमियान मैंने आपसे एक, एक दिन सवाल किया, एक दिन फ़ोन किया और आपसे यही सवाल किया कि एक तरफ आप kalpana soren के लिए इतना ताबड़तोड़ बैटिंग कर रहे हैं, दूसरी ओर कोडरमा के अखाड़े में उतरने का ऐलान भी कर रहे हैं, तो क्या यह कंट्राडिक्शन नहीं है? इस पर आपने जवाब दिया था कि यह कंट्राडिक्शन नहीं है।
जी हाँ, मैंने कि हम लोग उस समय झारखंड मुक्ति मोर्चा में थे और झारखंड मुक्ति मोर्चा का सारा कुछ चल ही रहा था और हमने उस समय आ, कोई कंफर्म ऐसा प्लान योजना नहीं बना लिया था कि मैं निर्दलीय लड़ने जा रहा हूँ, नहीं लड़ने जा रहा हूँ।
हम्म, हम्म,
और मैंने कहा था कि अगर ऐसी कोई बातें बनेगी भी तो jmm को मैंने छोड़ा नहीं है, मैं jmm में हूँ और jmm ने भी मुझे पार्टी से हटाया नहीं है।
हम्म, हम्म, थोड़ा नहीं है। हम्म,
तो इसीलिए मैंने कहा कि वो कोई कंट्राडिक्टरी नहीं है, इसलिए मैंने ऐसा कहा था उस दिन आपको।
मतलब पूरी ईमानदारी से kalpana soren के लिए बैटिंग कर रहे थे आप।
हाँ, जब तक हम थे पार्टी में तो हमने काम किया था।
एक सवाल जो मैंने पूछा था आपसे, शायद छूट गया आपके जवाब में, वह यह था कि क्या सीएम हेमंत ने आपको कोडरमा सीट के लिए कभी आश्वासन दिया था? मैं समझता हूं कि इस, इसके पीछे की जो सच्चाई है उसको सामने आने में कोई गुरेज नहीं होना चाहिए, इसलिए कि जब आदमी कोई भी सार्वजनिक जीवन में आता है, सियासी जीवन, जीवन में आता है, तो उसके पीछे एक समुदाय का, एक सामूहिक वर्ग का, एक ग्रुप की आकांक्षा और सियासी प्रतिनिधित्व भी पीछा करता है।
जी जी।
वह उसके चेहरे में अपनी सिया, अपना सियासत, सियासी जो प्रतिनिधित्व है, पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन, उसको ढूंढता है। और खासकर यदि दलित पिछड़ी राजनीति की बात की जाए तो झारखंड में भी उसकी आबादी कम से कम साठ सत्तर फीसदी है, साठ फीसदी मोर देन फिफ्टी फिफ्टी फीसदी है, परंतु उस अनुपात में उसके पास प्रतिनिधित्व नहीं है आज भी।
जी। जी।
यदि मैं कुशवाहा पॉलिटिक्स की ही बात कर लूं तो कुशवाहा जाति की जो आबादी झारखंड में है, लोकसभा में तो एक चेहरा भी नहीं है, विधानसभा में भी प्रतिनिधित्व जो है नाम मात्र का है।
जी। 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 जी।
तो यदि इस हालत में आपको कोडरमा सीट से ऑफर मिला था और यदि वह पूरा नहीं हुआ तो मैं नहीं समझता इस सच्चाई को बाहर आने में कोई गुरेज होना चाहिए।
नहीं, सच्चाई तो बाहर आई ही थी, क्योंकि बात पुरानी हो गई।
हम्म।
हमने उस दौरान भी तो कहा ही था, आपके चैनल में भी और भी और भी चैनलों में भी बताया ही था कि माननीय मुख्यमंत्री जी हेमंत बाबू ने कोडरमा से चुनाव लड़ने के लिए आह्वान मुझे किया था और उसी आह्वान पर हम लोग शामिल भी हुए थे। ये बातें तो हो ही गई थी, उसमें हमने सारे चैनलों को भी कहा था, <laughs> ये बातें हुई थी। तो परंतु आज परिस्थिति बदला हुआ है। आज हम लोग फिर से अपने घर में हैं, भारतीय जनता पार्टी में हैं और यहीं पर काम कर रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी का जो विचारधारा है इसको आगे बढ़ा रहे हैं।
आप 2014 में गांडेय से विधायक रहे हैं, स्वाभाविक एक गांडेय के सीट पर आपकी भी दावेदारी होगी।
जी। जी।
आपके जो पीछे लोग हैं, आपके जो समर्थक वर्ग हैं, हर नेता का समर्थक वर्ग होता है, एक उसके अच्छे खासे फॉलोअर होते हैं, उनकी चाहत होती है कि हमारा नेतृत्व आगे बढ़े, उनका दबाव भी आप पर होगा।
जी। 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 जी।
फिर यह अभिलाषा क्या भाजपा में आने के बाद जो गांडेय की सीट है, यह अभिलाषा आपको पूरी होती नजर आ रही है? मैं एक सवाल इसलिए कर रहा हूं कि जो सूत्रों के आधारित जो खबर चल रही है और सूत्रों का जो दावा है, वो कह रहा है, उसका दावा है कि कोई मुनिया देवी वहां से उम्मीदवार, ये कितनी हकीकत कितना फसाना, इसको जाने दीजिए।
देखिए बात, हाँ जी। जी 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 जी। जी। जी जी।
यदि भाजपा आपको उम्मीदवार बनाती है तो क्या आप कल्पना सोरेन का मुकाबला करने को तैयार हैं?
जी।
उस कल्पना सोरेन को जिसकी जीत के लिए अपना खून पसीना बहा रहे थे।
हाँ ना, हाँ, हमने शुरुआती दिन में जैसे जब चुनाव का शुरुआती दो चार दिन था तो हम लोग उसमें साथ में थे ही, और जैसे जो परिस्थितियाँ बदली है, बाद में हम jmm को भी छोड़ चुके हैं, अभी हम भारतीय जनता पार्टी में हैं।
हम्म।
और चूँकि हम लोग जो हम लोगों ने जो पाँच वर्ष जो मौका मिला था 2014 से 2019 तक, एक ईमानदार नेतृत्व गांडेय की जनता को हमने दिया, साफ़ सुथरा काम किया, भ्रष्टाचार मुक्त व्यवस्था, प्रशासन जनता को ठके नहीं, कमीशन और घूसखोरी समाप्त हो, इसके लिए हमने बहुत बेहतर प्रयास किया। और हमने तमाम पदाधिकारियों के सामने खुल्लम खुल्ला चैलेंज भी किया था कि जितने भी लोग आते हैं आप काम करिए, आप किसी से मांगते हैं, किसी को गुमराह करते हैं, घुमाते हैं बार बार, तो हम लोग इस पर कार्रवाई करेंगे और हम लोग आप किसी को माने वैसे ही जाने नहीं देंगे। तो एक कड़ा हम लोगों ने निर्देश जारी किया और हम लोग सजग रहे। तो गांडेय की जनता को पाँच साल भ्रष्टाचार मुक्त व्यवस्था और अच्छा काम देखने को मिला।
हम्म।
उसके अलावा हमने वहाँ पर विकास के भी एक नया कीर्तिमान स्थापित भी किया था। उस पाँच वर्षों में मैंने ग्रामीण सड़कों को, बड़ी सड़कों को छोड़ दीजिए, ग्रामीण साढ़े चार सौ किलोमीटर ग्रामीण सड़कें, गांव के विभिन्न छोटे छोटे गलियों को पीसीसी का निर्माण लगभग पंद्रह हज़ार किलोमीटर से ज़्यादा ऐसी ग्रामीण गलियां थीं, उनको सजाने का काम किया।
हम्म।
हमने लगभग सौ से ज़्यादा बड़े बड़े तालाब निर्माण कराए। इस प्रकार से हमने वहाँ पावर सब स्टेशन जो है, अब मेरे हस्ती विधायक बनने से पहले मात्र पूरे विधानसभा क्षेत्र में दो पावर सब स्टेशन थे। हमने उस पावर सब स्टेशन की संख्या बढ़ा के सात किया। पांच नए पावर सब स्टेशन मैंने अपने कार्यकाल में मुख्यमंत्री जी से डिमांड करके, ऊर्जा विभाग से बात करके वहाँ करवाया। उसके अलावा पाइपलाइन पेयजल आपूर्ति योजना के माध्यम से हमने दस बड़े परियोजना को वहाँ पर लागू किया, जिसे एक एक परियोजना से चार चार तीन तीन पंचायत को कवर किया गया। तो जो भी महत्वपूर्ण चीज़ें थी, लगातार मेरे मेहनत के कारण, संघर्ष के कारण पूरे विधानसभा क्षेत्र को हमने एक नया दिशा दिया, नया विकास के रास्ते पर लेके गए, लोगों में खुशियाँ आई है, आई थी। और आज जो भी परिस्थितियाँ बनी, उन्नीस में हम चुनाव नहीं जीत पाए, राजनीतिक चुनावी समीकरण, जनता ने तो मुझे चाहा, क्योंकि जब मैं चौदह में जीता था, चौदह में लगभग मैं पचास हज़ार के आसपास वोट लाया था, और मैं जब उन्नीस में हारा तो उस समय मैंने साठ हज़ार के आसपास वोट लाया।
हम्म। जी, पचास हजार से जीत हुई थी, साठ हजार से हार हो गई।
<laughs> जी जी, मैंने अपना वोट बढ़ाया।
<laughs> ये, ये राजनीति का करिश्मा भी गजब होता है।
<laughs> जी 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 जी, वही मैं कह रहा था कि मैं ये ये बात इसलिए कहा कि हमने जनता को सेवा दिया, उसका फल ये मिला कि लोगों ने मुझे चाहा भी, वोट बढ़ोतरी भी हुई, परंतु विपक्ष का वोट बढ़ गया, उनका वोट कुछ ज़्यादा उनके पास जुटा।
हाँ। हाँ। सेवा दी है। हम्म। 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 बढ़ गया। हम्म।
तो जिस कारण से दो समीकरण मिले, जो राजनीति में समीकरण की बात जो करते हैं, तो समीकरण के कारण उस चुनाव में हम लोगों ने हार का सामना किया था बहुत ही कम अंतर से।
हम्म। हम्म।
और गांडेय की जनता आज भी मुझे चाहती है। जो आपका प्रश्न था, हम लोग वहाँ अगर जाएं तो गांडे की ही जनता ने मुझे आ, आ, कहा, सभी लोगों ने कहा कि भैया आप घर वापस आइए, हम लोग सब चाहते हैं आपके जैसा विधायक चाहते हैं, आपने जो सेवा दिया है, जो आपने एक ईमानदार नेतृत्व यहाँ पैदा किया है, हर के सुख दुख के साथी आप रहे हैं, चौबीसों घंटा आप जनता के बीच रहने वाले व्यक्ति रहे, कभी आप रांची में नहीं रहे, तो हम लोग ऐसा ही व्यक्ति चाहिए भैया, आप आइए भैया।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम लोग तमाम कार्यकर्ता जनता, हम लोग भी पार्टी से आग्रह करेंगे कि जयप्रकाश जी को प्रत्याशी बनाया जाए। तो लोगों के आह्वान पर, लोगों के निमंत्रण पर, चूँकि हम एक समाज सेवी हैं और हमारा आपने परिचय भी दिया कि हमारे चाचा जी सांसद थे, हमारे पिताजी पूरे क्षेत्र को चलाने वाले नेता थे, जगदीश प्रसाद कुशवाहा जी जो भारतीय जनता पार्टी के वहाँ जिला अध्यक्ष लंबे समय तक भी रहे, पूरा कार्य को देखने वाले, पूरा क्षेत्र में विभिन्न लोगों को जो एमएलए बने, एमपी बने, तमाम लोगों का आशीर्वाद मेरे पिताजी ने दिया, सभी लोगों का आशीर्वाद दिया, अपने नहीं बने पर लोगों को बनाया और पूरा संगठन खड़ा किया।
जी, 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 जी। हम्म। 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 जी, तमाम चीज़, जी। जी, जी, जी।
पूरा एक समझ सकते हैं कि आप जो ये जो दक्षिण बिहार था, जो आज झारखंड है, बिहार के टाइम में, उस पूरे दक्षिण बिहार में भारतीय जनता पार्टी को खड़ा करने का काम जगदीश प्रसाद कुशवाहा जी ने किया।
जी। हम्म। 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 क्या?
और जिसे लोग भीष्म पितामह के रूप में भी मानते हैं कि ये भारतीय जनता पार्टी झारखंड के एक भीष्म पितामह के रूप में उभर कर सामने आए थे, बहुत अथक मेहनत किया था।
जी, जी। हम्म। जी, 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 जी।
तो हम लोगों का ये काम है कि भाई ये सामाजिक जीवन जीना चाहते हैं हम, कोई राजनीति नहीं, कोई भ्रष्टाचार नहीं, कोई जनता से छल नहीं, कोई कपट नहीं।
जी, जी। हम्म। हम्म, हम्म।
जनता हमसे जो उम्मीद करती है हम उस उम्मीद को पूरा कर सकें, एक यही मेरी भावना है, यही मेरी सोच है।
सोच है।
इसी सोच से हम काम करते रहे, पाँच साल भी रहे, ईमानदारी से काम किया और जनता के हितों के कारण ही हमने विधानसभा में भी माननीय मुख्यमंत्री जी से कभी कभी नोकझोंक भी हुई, रघुवर दास जी से कभी कभी हुई, परंतु हम जनता के लिए ही लगातार लगे रहे।
हाँ, हाँ, हाँ।
उसके लिए हमने ये चिंता कभी नहीं किया कि हो सकता है कि मेरा टिकट कट जाए, मेरा फिर चुनाव लड़ सकूं नहीं लड़ सकूं, एमएलए बनूं नहीं बनूं, परंतु जब हूं कुर्सी पर तो मैं जनता के लिए जी जान लगा के काम करूं, जनता के सेवक बन के काम करूं।
हम्म। कट जाए। हम्म। हम्म। सेवा करूं।
इसी भावना से मैंने काम किया है पाँच वर्षों तक।
आपने विकास का जो कारवां गांडेय में बढ़ाया था, kalpana soren उस विकास के कारवां को आगे ले जा रही हैं या ब्रेक लगा दी या रफ्तार को काफी तेज कर दी?
जी। अभी मात्र तो तीन महीना हुआ है और चूंकि kalpana soren मुख्यमंत्री की भी पत्नी है और वो तो लोगों के सामने अपने बयान बयानों में तो बहुत कुछ कह रही हैं, परंतु अभी धरातल पर कुछ दिखाई नहीं पड़ता है।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। नहीं पड़ रहा है।
और एक बड़ा विषय यह भी है कि जनता विकास तो नेता को करना ही चाहिए, हम भी कर रहे थे, हो सकता कल्पना भी करे, परंतु क्या है कि जनता को अपना मित्र चाहिए, एक साथी, एक सहयोगी चाहिए, उनके हाँ हाँ उनके सुख दुख में उन्हें लगे कि हम भाई ये है।
हम्म। हम्म। करें, हाँ। हम्म। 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 जो उसका सुख दुख में हम्म, पार्टिसिपेट।
कभी कोई पुलिस तंग कर रहा है, हमारे विधायक जी को फोन किया, विधायक जी आ गए, बात कर लिए, क्यों तंग कर रहे हो भाई, ये सही है ये गलत है।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
तो एक मैंने अपना भाई चाहिए, मित्र चाहिए, कंट्री चाहिए।
हाँ। एक कनेक्टिविटी भी चाहिए।
तो ये लोग मानते हैं और आज भी लोग कह रहे हैं कि कल्पना जी से कोई काम पड़ता है तो हम लोग रांची जाएंगे, तो रांची जाने के लिए पाँच हज़ार दस हज़ार खर्चा होता है, फिर जाएंगे तो मिल पाएंगे कि नहीं मिल पाएंगे, यह भी समस्या है।
हम्म। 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 हम्म।
और मिल लेंगे तो क्या बात कर पाएंगे कि नहीं, हमारी बात समझेगी कि नहीं समझेगी, एक बड़ी समस्या Gandey की जनता।
नहीं, आप जैसे आप जैसे नेताओं के साथ तो सहूलियत यह भी होती है ना कि एक फ़ोन किए और बात हो गई।
जी जी आराम से, मेरा हमेशा फोन चालू रहता है।
अब चूँकि <laughs> नहीं, मैं भी तो करता रहता हूँ, पर kalpana soren निश्चित रूप से एक बड़ी चेहरा के तौर पर उभरी हैं और उनसे संपर्क करना प्रैक्टिकल भी संभव नहीं है, है ना।
जी जी <laughs> जी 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 जी
पर मैं एक दूसरा सवाल है, वो सवाल यह है कि jmm में रहते हुए भी आप बहुत तलखी में नहीं रहे, रिश्तों में बहुत तीखापन नहीं रहा।
जी
यदि jmm hemant soren की बात करें और दूसरे लोगों की भी बात करें तो क्या हेमंत, सीएम hemant soren के साथ कभी दुआ सलाम इधर के दिनों में होती भी है क्या?
जी जी जी। नहीं, चूँकि वैसे जब हम लोग लोकसभा चुनाव के बाद से आ, कभी हम लोग उनके पास भी नहीं गए और कभी उनका भी कोई फ़ोन नहीं आया, तो कोई बातचीत हम लोग की कभी नहीं हो पाई और कभी ऐसा कोई हम लोग का सामूहिक प्रोग्राम भी नहीं कि कहीं कोई भेंट हो, नहीं, कभी मेरी भेंट मुलाकात भी नहीं हो पाई है उस समय के बाद से, कोई बातचीत नहीं, कोई मुलाकात नहीं, कोई टेलीफोन नहीं।
हाँ, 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 हाँ। हम्म। नहीं हो। <coughs> हम्म। फिर से चलते हैं उसी Gandey पर।
जी।
आदि मैं थोड़ा सा संक्षिप्त जवाब इस पर चाहता हूं और स्पष्ट कि क्या भाजपा आपको चुनावी अखाड़े में उतारती है तो kalpana soren के खिलाफ मोर्चा संभालने के लिए आप तैयार हैं?
निश्चित रूप से जब मैंने पहले आपको जवाब दिया कि जनता कह रही है कि विधायक जी आप आइए, विधायक जी हम लोग आपका टिकट मांगेंगे, हम लोग bjp को कहेंगे कि जयप्रकाश जी को चुनाव लड़ाइए और ये लड़ेंगे तभी जीतेंगे, तो निश्चित रूप से जीत तो हमारी नहीं होती है, जीत तो जनता की होती है।
हम्म, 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 हम्म। जनता की होती है।
जनता अपने प्रतिनिधि को अच्छा देखती है, महसूस करती है, उसे मतदान करती है।
हम्म,
और इसीलिए जब जनता मुझे आमंत्रित कर रही है और जनता कह रही है कि आपके लिए हम टिकट मांगेंगे, और जनता अगर टिकट का कोशिश कर रही है और मुझे टिकट मिलता है, तो मुझे पूरा विश्वास है कि जनता का जो प्यार मिला है, हर वर्ग का प्यार मुझे मिल रहा है।
हम्म, हम्म,
और मैंने काम भी जब किया तो कभी ये नहीं देखा, जाति भी नहीं देखा, धर्म भी नहीं देखा कि हमारा ये सड़क जो है सो हम बना रहे हैं आदिवासी गांव के लिए बना रहे हैं, ये मैं पुल बना रहा हूँ उसे मुस्लिम गांव के लिए बना रहा हूँ, ये मैं काम कर रहा हूँ वो क्रिश्चियन के गाँव के लिए कर रहा हूँ।
हम्म, हम्म। जी, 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 हम्म,
तो हमने ये चीज़ को कभी देखा नहीं और सबके लिए काम किया।
हम्म, हम्म,
हमसे जो भी मिलने आए सबके हमने व्यवहार अच्छा किया, किसी भी जाति के, धर्म के, अपने निजी भी कार्य किसी ने मुझे बताए कि मुझे ये निजी काम है, तो हमने सबका काम किया, किसी कोई भेदभाव नहीं रखा था मैंने।
जी, हम्म। क्या 2019 में चुनाव हारने के बाद इस बात का भी मलाल रहा कि एक बहुत ड्रीम प्रोजेक्ट था Gandey के लिए जो पूरा करते करते हम चुक गए और यदि फिर वापसी होती है तो यह हमारी प्राथमिकता में होगी?
जी जी, ऐसे हम लोग के प्रोजेक्ट थे, जैसे मेरा एक ये सोच था कि हम वहाँ पर एक इंजीनियरिंग कॉलेज की स्थापना कर सकें और एक मेडिकल कॉलेज की स्थापना हो, ताकि हमारे लोगों का जो पलायन बाहर होता है, बच्चों का पलायन होता है बाहर, हाँ, तो उस पलायन को रोका जा सके।
जी जी जी। हम्म। जी जी। प्लान जो होता है।
तो इसके लिए हम लोगों ने पूरा ज़मीन भी चिन्हित करवाया था, विभाग से रांची से पदाधिकारी, सेक्रेटरी लेवल के पदाधिकारी भी गए थे, सब कुछ हुआ था और कुछ कुछ विभागीय अड़चन के कारण वो रुक गया था और उस सब चीज़ को भी पूरा करना होगा, करना चाहिए।
हम्म। जी जी। हम्म हम्म हम्म। हम्म।
और उसके साथ साथ हम लोग चाहते हैं कि हम ग्रामीण क्षेत्रों में एक सरकार के पास विशेष प्रस्ताव रख करके कुटीर उद्योगों की स्थापना ग्रामीण क्षेत्र में कराई जाए।
जी। जी। जी सही कहें आप। गांडेय की जो विधानसभा की जो या पूरा कोडरमा क्षेत्र की जो समस्या है गांडेय इलाके को पूरा, ये बेरोजगारी एक बड़ी समस्या है।
जी जी जी। जी, बड़ी बड़ी समस्या है। इसी इसीलिए मैंने आपको इस
हाँ, कुछ मायका वगैरह का भी उद्योग है।
माइका का उद्योग गांडे में नहीं है, पर गांडे से बगल में, हाँ, बगल जो इलाके हैं जमुआ, हाँ, मरण सही स्थिति में है।
हाँ हाँ, बगल वाले जो इलाके हैं, पर वो भी अब मरनासन स्थिति में है। तो इस बेरोजगारी को दूर करने के लिए लोगों को रोजगार मिल सके, इसके लिए कोई प्लानिंग?
हाँ, वही इसके लिए मैं, मुझे जो लगता है कि हम जैसे कहने कि अगर गांव में कुटीर उद्योग की स्थापना करते हैं, लोगों को हम गांव में कैसे स्थापित करें जो आज शहर जा रहे हैं दो रुपया कमाने के लिए, तो उनको हम आय का साधन गांव के अंदर दें और गांव की जीवन बहुत खुशहाल जीवन होता है, पर लोग थोड़ा सा आय के नहीं होने के कारण बाहर जा रहे हैं, परंतु अगर गांव में संसाधन पैदा करेंगे तो गांव का जो जीवन है, गांव में रहना, वहीं अपना आय का व्यवस्था हो जाना, वहाँ का स्वच्छ वातावरण रहना, थोड़ा खेती बाड़ी देखना, अन्य प्रकार के कार्य को देखना, तो ये गांव का जीवन को विकसित करना एक मेरा सोच है।
हम्म। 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 जी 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 जी। हम्म। जी जी जी। हम्म हम्म। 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 जी जी जी। हम्म हम्म।
और इसके लिए हम सरकार के सामने प्रस्ताव लेके जाएंगे कि हम इस प्रकार का उद्योग की स्थापना गांव में हर पंचायत में करें और लोग सुखद जीवन ग्रामीण परिवेश में जी सकें।
हम्म। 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 हम्म।
गांव में सुख सुविधा हम लोग तो देना ही है, सड़क देना ही है, बिजली देना ही है, विद्यालय हो गए हैं, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र हो, होने चाहिए और वो सब सुचारू रूप से चलें।
हम्म। कोई हायर एजुकेशन के लिए कोई इंस्टीट्यूशन की
हाँ, तो वही हायर एजुकेशन में मैंने कहा कि इंजीनियरिंग के लिए, मेडिकल के लिए ये व्यवस्था हमने सोचा भी था, प्रयास भी उसमें हमने किया था, लगभग सारे सेक्रेटरी वगैरह गए थे, जांच किए थे, सब कुछ हुआ था, पर कुछ टेक्निकल बातें रह गई थी।
इंजीनियरिंग के लिए, हाँ। हम्म। हम्म।
और एक दो ऐसे महत्वपूर्ण सड़कें जिसको मेरे मेरे दिमाग में था कि ये बन जाएगा, कनेक्टिविटी अच्छा होगा, तो उसके लिए भी हमने प्रस्ताव दिया था। बहुत सारी सड़कों को हमने बनाया, तो कोई बड़ी सड़कें जो आरसीडी से बनती हैं उन सड़कों का मेरे दिमाग में था, प्रस्ताव दिया था, नहीं हो पाए थे। हम उन सभी चीज़ों को पूरा करेंगे और जो आ, बाकी अन्य जो चीज़ें हैं उन चीज़ों के लिए हम लगातार सजग हैं। हर गांव वालों को पाइपलाइन के माध्यम से पानी मिल सके, बिजली 24 घंटा मिल सके, जहाँ भी कभी
गांडेय की जनता के लिए कोई संदेश देना चाहेंगे हम, हमारे मंच से आप?
आपके मन से हम गांडे की जनता का ही कहना चाहते हैं कि जिस प्रकार से गांडे के लोगों का हम हमेशा सुख दुख का साथी रहे हैं, हम हमेशा उसी प्रकार के व्यवहार से रहेंगे। हम पाँच साल चुनाव से बाहर रहे, एमएलए नहीं थे, फिर भी हमने आपको उस प्रकार का सेवा दिया है। इसीलिए आप लोगों से कहना चाहते हैं कि आप लोगों ने जिस प्रकार से मुझे आह्वान किया कि आइए चुनाव लड़िए, पार्टी चुनाव लड़ाती तो बहुत अच्छा है, और नहीं लड़ाती तो पार्टी जिसको भी लड़ाए, हम भारतीय जनता पार्टी में हैं, जिसको भी लड़ाए आप सब उसको मदद करें और फिर से हम लोग मिलकर के काम करेंगे और गांडे को एक समृद्धशाली क्षेत्र बना करके आम जनजीवन को खुशहाल करने का पूरा प्रयास करेंगे।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका,
जी, आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद, आपके श्रोताओं को भी मेरा नमस्कार, धन्यवाद।
आपने कीमती वक्त दिया।
जी धन्यवाद।